Hello guys, welcome to all information for visually impaired my official YouTube channel. यहाँ आप सभी को मिलती है फुल्ली एक्सेसिबल टॉक बैक के साथ ज्ञानवर्धक टेक्नोलॉजी, जॉब अलर्ट से संबंधित नई नई अपडेट्स। इन नई अपडेट्स को पाने के लिए चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, वीडियो को कीजिए लाइक्स, ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो की सबसे पहले अपडेट। तो continue watching information for visually impaired YouTube channel.
So hello everyone, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने घरों में स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, SSC CHSL 2021 2022 का जो descriptive exam है, यानी टीयर 2 जिसे बोलते हैं, उसका फाइनली यहाँ पे दोस्तों admit card release कर दिया गया है। और आप सभी ने मेरा वो वीडियो देख भी लिया होगा कि जिसमें मैंने बताया था आपको कि SSC CHSL 2021 2022, अ, जो डिस्क्रिप्टिव का एग्ज़ाम, अ, का जो admit card है वो आपको किस तरीके से डाउनलोड करना है, कैसे उसको पीडीएफ में सेव करना है, किस तरीके से उसको आपको शेयर करना है किसी को प्रिंट करवाने के लिए। अगर वो वीडियो अभी तक भी नहीं देखा है आपने तो जाइए, इससे पिछला वीडियो वही है, आज सुबह मॉर्निंग में अपलोड किया था मैंने, उसमें मैंने कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको विस्तार से बताई है, तो उस वीडियो को देख लीजिए। admit card डाउनलोड करने के बाद जो दोस्तों इंस्ट्रक्शंस हैं, कुछ, अ, ज़रूरी इंस्ट्रक्शंस हैं यहाँ पे एग्ज़ाम से रिलेटेड, जो कि आज, आज की वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। जैसे कि एग्ज़ाम में आपको किन किन चीज़ों का ध्यान रखना है, एग्ज़ाम में आपको क्या-क्या लेके जाना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपके लिए ज़रूरी है जो आपको एग्ज़ाम में लेके जाने हैं, ये सारी चीज़ें आज की वीडियो में हम क्लियर कर लेंगे। अगर आप स्क्राइब यानी अपना राइटर लेके जाएंगे तो उनकी क्या कंडीशन यहाँ पे रहने वाली है, तो सारी चीज़ें हम यहाँ पे दोस्तों इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं, ठीक है। इसीलिए बोलता हूँ कि वीडियो को लास्ट तक देख के ज़रूर जाइएगा। अगर आपने वीडियो पे क्लिक कर दिया और यहाँ तक देख चुके हैं तो लास्ट तक भी ज़रूर देखिएगा, ताकि आपको अच्छे से अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल सके, कहीं और आपको ना जाना पड़े, ठीक है। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट, इस वीडियो को सभी visually impaired दिव्यांगजन तक शेयर कर दीजिए, ताकि जो भी लोग इस चीज़ से वंचित रह गए हैं, भाई admit card आप डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं या फिर जो बेसिक इंस्ट्रक्शंस हैं वो आपको नहीं पता चल पा रही हैं, तो वो हमारे वीडियो के माध्यम से पता चल सके, ठीक है। बाकी चैनल पे नए हैं और पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इसी तरह की वीडियोस आपको यहाँ पे मिलती रहेंगी हमेशा और मिलती रहती हैं, ठीक है। और पास में बेल आइकन होता है, उसको ऑल पे ज़रूर करके रखें, ताकि वीडियो जब भी अपलोड हो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। और लाइक की कमी आप हमेशा छोड़ देते हैं, फिर से मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ तक वीडियो को देख चुके हैं, ठीक है। तो हमारी दोस्तों बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टीज भी आती हैं, ठीक है। और अभी तबीयत भी कुछ ठीक नहीं है, फिर भी हम आपके लिए वीडियो बना रहे हैं, तो एक लाइक तो बनता है यार, है ना। इंस्ट्रक्शंस को स्टार्ट करने से पहले, शुरू करने से पहले आपके एक लाइक की मुझे रिक्वायरमेंट है, तो फटाफट से इस वीडियो पर लाइक करके अपने भाई को प्यार और सपोर्ट दिखाना बिल्कुल भी ना भूलें।
उम्मीद करता हूँ कि लाइक कर दिया होगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर लिया होगा और बेल आइकन को ऑल पे कर दिया होगा। और कमेंट में मुझे बताइएगा कि आपने एडमिट कार्ड डाउनलोड करने वाली वीडियो देखी या नहीं देखी है, ठीक है। और आपके लिए बहुत जल्द वो वीडियो आने वाला है जो कि बहुत से लोग कमेंट कर रहे हैं हर वीडियो में, आ, रेलवे कंसेशन के रिगार्डिंग बहुत जल्द वीडियो अपलोड होने वाला है। चैनल के साथ बने रहो सब्सक्राइब करके, उसमें सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, कौन सी ट्रेन में कौन सी क्लास में कितना कितना कंसेशन आपको आपके हेल्पर को सारा कुछ मिलता है, डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के आज की वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। और कल मॉर्निंग में आपको एक वीडियो देखने को मिलेगा जिसमें आपको पता चलेगा कि SSC MTS 2021 का जो टीयर 1 का जो रिजल्ट है वो कब तक आ सकता है और उसकी एक्चुअल में सच्चाई क्या है। कुछ फेक लिंक वायरल किए जा रहे हैं, तो कब रिजल्ट आएगा मैं डेफिनेटली आपको 100% एक्यूरेसी के साथ बताऊंगा कि आपका रिजल्ट कब आएगा। तो कल वाली मॉर्निंग वाली वीडियो भी ज़रूर देख लेना, 9 बजे अपलोड हो जाएगी चैनल पे, ठीक है। और इस वीडियो को सभी के साथ शेयर कर दीजिए। तो चलिए अभी मैंने यहाँ पे फाइनली दोस्तों एडमिट कार्ड के साथ एक बेसिक इंस्ट्रक्शंस यहाँ पे पीडीएफ अपलोड किया है एसएससी ने, उसमें कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन दी गई है टीयर 2 के रिगार्डिंग जो आपका एग्जाम है 18 तारीख को। तो इस वीडियो को लास्ट तक देख लीजिएगा, आपको अच्छे से समझ आ जाएगा, ठीक है। तो जो बेसिक इंस्ट्रक्शंस है वो मैं आपको हिंदी में भी यहाँ पे दिखाने वाला हूँ और इंग्लिश में भी मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। और इस वीडियो के लास्ट में मैंने आपको विस्तार से बताया है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं, कौन-कौन से नहीं लेके जाने हैं, और अगर आप स्क्राइब लेके जा रहे हैं, अपना राइटर लेके जा रहे हैं तो आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है, ठीक है। वो सारी चीज़ें मैंने वीडियो के लास्ट में बताई हुई हैं, तो अंत तक देखिएगा ताकि आपको सारी चीज़ें समझ आ सकें, ठीक है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इंग्लिश में रीड कर लेंगे। मैंने पीडीएफ डाउनलोड कर दिया है, उसे ओपन भी कर दिया है। यहाँ पे 3 पेज ऊपर हिंदी के हैं, पहला इंस्ट्रक्शंस है, दूसरा भी इंस्ट्रक्शंस है और तीसरा जो फॉर्म है वो कोविड नाइन्टीन का है। ये आपको प्रिंट करा के इसमें है आपको जो आपका मतलब कि कभी बुखार वगैरह हुआ कि नहीं, कोविड हुआ कि नहीं, वो सब सारी बेसिक डिटेल्स आपको डाल के ये सबमिट करना है। ये आपको सेंटर पे भी मिल जाएगा और आप यहाँ से भी निकाल सकते हैं, ठीक है। तो फिलहाल मैं इसका थोड़ा सा वॉल्यूम बढ़ा लेता हूँ।
Expand. 65, 70, 80. TTS rate 75, 70, 60, 60.
चलिए मैंने इसका स्पीड भी कम कर दिया, वॉल्यूम भी बढ़ा दिया ताकि आपको अच्छे से चीज़ें समझ आ सकें।
Default.
तो फटाफट यार वीडियो को अभी तक भी लाइक नहीं किया तो लाइक का बटन दबाओ और आपकी तरफ से लाइक का बटन ज़रूर से ज़रूर दबना चाहिए, ठीक है। चलिए मैं अब सबसे पहले इसको इंग्लिश में रीड करते हैं और फिर मैं अपने आ, अपने हिसाब से बताऊंगा किन किन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, ठीक है। वो वीडियो के लास्ट में मैंने बता रखा है। चलिए मैं इस पर पहले सबसे पहले मैं इसका जो पहला पेज है इंग्लिश का उसको जनरल इंस्ट्रक्शंस बोलते हैं, वो पढ़ लेते हैं एक बार।
Page 2 of 6. Page
करलवर उन्नीस घर्षण में एतत्
Page 4. General instructions for the candidates. Candidates should invariably bring the following at the time of reporting for the examination. A. Admission certificate. B. Two copies of their latest colored passport size photograph, 3 centimeters x 3.5 centimeters. C. At least one valid photo bearing identity proof and original with clear photograph. Eligible photo identity proofs such as 1. Passport. 2. Aadhaar card slash printout of the Aadhaar. 3. Driving license. 4. Service ID card issued to employees by Central Govt. Slash State Govt. Slash SUS. 5. ID card issued by university slash college slash school 6. Voters ID card. 7. PAN card. 8. Ex-serviceman discharge book issued by Ministry of Defense. 9. Any other photo identity proof issued by Central Govt. Slash State Govt. D. If the photo identity card does not contain the complete date of birth, then the candidate must carry an additional original document having the date of birth as printed on the admission certificate, e.g., admit card slash pass certificate slash marks sheet of 10th class issued only by CBSE slash X slash state boards, birth certificate, category certificate, etc. issued only by Central Govt slash state Govt slash sus. In case of a mismatch in the date of birth mentioned in the admission certificate and photo ID proof slash the certificate brought in support of date of birth, the candidate will not be allowed to appear in the examination. E. Face mask. F. Hand sanitizer, small bottle. G. Transparent water bottle. H. Printout of COVID 19 self declaration form provided with the admission certificate. 1. Prohibited items such as watches, books, paper chits, magazines, electronic gadgets, mobile phones, Bluetooth devices, headphones, pen camera, buttonhole cameras, calculator, cameras, scanner, storage devices, etc., are strictly not allowed in the examination lab. If any such item is found in the possession of a candidate in the examination lab, his or her candidature is liable to be cancelled, and legal slash criminal proceedings could be initiated against him or her. He or she would also liable to be debarred from appearing in future examinations of the commission. 2. Candidates are advised not to bring the prohibited items mentioned above to the examination venue. In case they bring any such item, they would have to make their own arrangements for safe custody of such items. The commission shall not make any arrangement, nor be responsible for the safe custody of any such item. 3. All exam rooms are under surveillance. 4. The candidates are advised to avoid talking to other candidates or indulging in any unfair means. 5. Candidature of candidates is purely provisional. It is advised that candidates should satisfy themselves that they fulfill all the eligibility conditions. If at any stage it is found that a candidate does not fulfill any of the eligibility conditions, his or her candidature shall be cancelled. 6. Candidates shall be permitted to appear in the exam only at the venue as specified in the admission certificate. 7. The entry of the candidates inside the venue will only be allowed. Between 9:30 a.m. and 10:30 a.m. No candidates reaching the venue after entry closing time shall not be allowed to enter the examination venue. 8. Candidates shall have to undergo the process of frisking. Candidates shall not be allowed to leave the examination venue after entry in examination venue. 9. Candidates must strictly abide by the instructions given by the exam functionaries, center supervisor slash invigilator, etc. 10. The candidates should ensure that they provide clear left thumb impression, LTI, certification statement in their running handwriting and signature on commission's copy of admission certificate. 11. No candidate is allowed to leave the examination lab before the completion of the examination for any reason without permission from the exam functionaries. Once a candidate leaves the lab without the permission of the exam functionaries, he or she shall not be allowed to Or re-enter the examination lab and shall be debarred from the examination. 12. If any candidate is found obstructing the conduct of the examination or creating disturbances at the examination venue, his or her candidature shall be summarily cancelled. Such candidate shall also be liable to be debarred from future examinations of the commission, and legal slash criminal proceedings could be initiated against him or her. 13. If the examination does not commence at the scheduled time, or is interrupted midway due to any technical snag, or for any other reason, candidates should follow the instructions of the exam functionaries. They may have to wait patiently till the issue is suitably.
तो देखा दोस्तों आपने यहाँ पे हमने पहला पेज इसका पढ़ा जो कि इंग्लिश में है, जनरल इंस्ट्रक्शंस के नाम से, ठीक। अब इसका सेकंड पेज है, उसमें भी कुछ इंस्ट्रक्शंस है, वो भी इंग्लिश में है। पहले उसको रीड करेंगे, उसके बाद इन दोनों ही पेजेस को हम हिंदी में कन्वर्ट करेंगे, उसको रीड करेंगे। फिर मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको किस किस, अ, डॉक्यूमेंट को कैरी करना है और किस किस तरीके से उसको, अ, लाइन बाय लाइन लगाना है, ताकि आपको बहुत इजी रहे हर चीज़ के लिए, ठीक है। चलिए मैं इसका दूसरा पेज यहाँ पे, अ, दूसरा पेज हम इसको यहाँ पे पढ़ लेते हैं फटाफट।
4:17 p.m. General instruction page addressed and resolved. General instructions for the candidate addressed and resolved. In case the problem is major and cannot be resolved for any reason, their examination may be rescheduled for which the candidates would be duly intimated. 14. Candidates are advised to report to the regional office slash commission in case they notice any irregularity during conduct of examination. The identity of such candidates will be kept confidential. 15. In case of any doubt or any clarification, the candidates are advised to contact the regional offices of the commission personally or through the helpline number slash email as indicated at top of page 1 of the admission certificate. 16. Candidates are advised to visit the exam venue at least one day in advance so that they can reach the examination venue on the date of exam and time. The commission wishes the candidates of combined higher secondary level 10 plus 2 Tier 2 examination 2021 all the best for examination asterisk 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 asterisk.
तो देखा दोस्तों आपने यहाँ पे हमने इसका दूसरा पेज है उसको भी रीड कर लिया, ठीक है। अब इन दोनों ही को मैंने कॉपी कर लिया है। अब मैं आपको गूगल ट्रांसलेट में लेके चलता हूँ और इसको हिंदी में कन्वर्ट करके दिखा देता हूँ, ताकि जिन लोगों को इंग्लिश में थोड़ी प्रॉब्लम होती है समझने में, वो लोग हिंदी में भी इसको अच्छे से पढ़ पाएँ और समझ पाएँ। उसके बाद हम डॉक्यूमेंटेशन की बात करेंगे, किस तरह के डॉक्यूमेंट आपको कैरी करने हैं और क्या-क्या आपको लेके जाना है, ठीक है।
4:18 p.m.
और उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैंने एक वीडियो अपलोड किया था कुछ टाइम पहले, जिसमें मैंने बताया था कि SSC CHSL tier 2 का जो एग्ज़ाम है वो कैसे होता है, क्या-क्या चीज़ें आपको इसमें देखने को मिलती हैं। आपको जैसे कि पता ही है paper and pen, pen mode पे होता है, ठीक है, ऑफलाइन होता है।
4:19 p.m.
मतलब कि आपको यहाँ पे, अ, एक डिस्क्रिप्टिव फाइल दी जाती है, अ, मतलब कि, अ, एसे और लेटर, ठीक है, पाँच पाँच, अ, टॉपिक मिलते हैं, अ, पांचों में से कोई एक टॉपिक आपको एसे में और एक टॉपिक लेटर में लिखना होता है। इस तरह की मैंने वीडियो बनाई थी, अगर आपने वो नहीं देखी है तो वो देख लीजिए, हो सकता है आपकी हेल्प हो जाए, आपके काम आ जाए। और उसमें मैंने बहुत विस्तार से चीज़ों को क्लियर किया, बहुत विस्तार से हर एक चीज़ को बारीकी से समझाया है, ठीक है। तो अब आपको यहाँ पे क्या करना है, अ, चलिए मैं, अ, सबसे पहले उसको हिंदी में रीड कर लेते हैं, फिर हम आगे की बात करते हैं, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पे गूगल ट्रांसलेट को ओपन करता हूँ।
Home. One UI home. App screen. Page 1. Amazing MP Amazon.
Page 3, page 4 of 4. Telegram.
माफ़ी चाहूँगा दोस्तों, ट्रांसलेट को मैं ओपन करता हूँ।
Back. Back. 1 UI home. Telegram. Translate. Translate.
चले मैं इसको यहाँ पे पहली जो पहला पेज है उसको पेस्ट कर देता हूँ, फिर आपको समझा देता हूँ सारी चीज़ें अच्छे से।
Enter text. Showing English, India, QWER function menu. Clipboard paste. Clipboard history. 1620. General instructions for the candidates. Candidates should invariably bring the following. General instructions. Go. English, India. General instructions for the candidates. Candidates. New translation. Navigate up. General instructions for Hindi.
चलिए दोस्तों ये हिंदी में कन्वर्ट हो चुका है, आप बड़े ध्यान से सुनिएगा, इसको समझिएगा। फिर इसका सेकंड पेज हम पेस्ट करेंगे, उसके बाद हम डॉक्यूमेंटेशन पे बात करेंगे।
Copy translated. Speak translated. Text.
उम्मीदवारों के लिए सामान्य निर्देश परीक्षा के लिए रिपोर्टिंग के समय उम्मीदवारों को अनिवार्य रूप से निम्नलिखित लाना चाहिए। डैश ए प्रवेश प्रमाण पत्र, बी उनके नवीनतम रंगीन पासपोर्ट आकार के फोटोग्राफ की दो प्रतियां, तीन सेमी
X 3.5.
सेमी, सी स्पष्ट फोटोग्राफ के साथ मूल में कम से कम एक वैध फोटो युक्त पहचान प्रमाण, योग्य फोटो पहचान प्रमाण जैसे एक पासपोर्ट, दो आधार कार्ड ई आधार का प्रिंट आउट, तीन ड्राइविंग लाइसेंस, चार सर्विस आईडी कार्ड केंद्र सरकार राज्य सरकार सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों द्वारा कर्मचारियों को जारी किया गया, पाँच विश्वविद्यालय कॉलेज स्कूल द्वारा जारी आईडी कार्ड, छः वोटर आईडी कार्ड, सात पैन कार्ड, आठ रक्षा मंत्रालय द्वारा जारी भूतपूर्व सैनिक डिस्चार्ज बुक, नौ कोई अन्य केंद्र सरकार राज्य सरकार द्वारा जारी फोटो पहचान प्रमाण, डी अगर फोटो पहचान पत्र में जन्म की पूरी तारीख शामिल नहीं है तो उम्मीदवार को एक प्रवेश प्रमाण पत्र पर मुद्रित जन्म तिथि वाले अतिरिक्त मूल दस्तावेज जैसे प्रवेश पत्र, केवल सीबीएसई आईसीएसई राज्य बोर्डों द्वारा जारी दसवीं कक्षा का कार्ड पास प्रमाण पत्र, अंक पत्र, जन्म प्रमाण पत्र, केवल केंद्र सरकार द्वारा जारी श्रेणी प्रमाण पत्र आदि राज्य सरकार सार्वजनिक क्षेत्र की इकाई में एक बेमेल के मामले में प्रवेश प्रमाण पत्र में उल्लिखित जन्म तिथि और फोटो आईडी प्रमाण प्रमाण पत्र में लाया गया जन्म तिथि के समर्थन में उम्मीदवार को परीक्षा में बैठने की अनुमति नहीं दी जाएगी। ई फेस मास्क, च हैंड सैनिटाइजर, छोटी बोतल, छ पारदर्शी पानी की बोतल, ज प्रवेश प्रमाण पत्र के साथ प्रदान किए गए।
COVID 19.
स्वघोषणा पत्र का प्रिंट आउट। एक निषिद्ध वस्तुएं जैसे घड़ियां, किताबें, पेपर चिट, पत्रिकाएं, electronic gadgets, mobile phone, Bluetooth device, cell phone, pen camera, buttonhole camera, calculator, camera, scanner, storage device आदि की सख्त अनुमति नहीं है। परीक्षा प्रयोगशाला, यदि परीक्षा प्रयोगशाला में किसी अभ्यर्थी के पास ऐसी कोई वस्तु पाई जाती है तो उसकी उम्मीदवारी रद्द किया जा सकता है और उसके खिलाफ कानूनी आपराधिक कार्यवाही शुरू की जा सकती है। वह उपस्थित होने से वंचित होने के लिए भी उत्तरदायी होगा। आयोग की भविष्य ई परीक्षाओं में दो उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे ऊपर उल्लिखित निषिद्ध वस्तुओं को परीक्षा स्थल पर न लाएं। मामले में वे कोई ऐसा लाते हैं मद में उन्हें ऐसी वस्तुओं की सुरक्षित अभिरक्षा के लिए अपनी व्यवस्था स्वयं करनी होगी। आयोग कोई नहीं करेगा व्यवस्था और न ही ऐसी किसी वस्तु की सुरक्षित अभिरक्षा के लिए जिम्मेदार होंगे। तीन सभी परीक्षा कक्ष निगरानी में हैं। चार उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे अन्य उम्मीदवारों से बात करने या किसी भी अनुचित साधन में शामिल होने से बचें। पाँच उम्मीदवारों की उम्मीदवारी विशुद्ध रूप से अनंतिम है। यह सलाह दी जाती है कि उम्मीदवारों को खुद को संतुष्ट करना चाहिए कि वे सभी को पूरा करते हैं पात्रता शर्तें। यदि किसी भी स्तर पर यह पाया जाता है कि उम्मीदवार पात्रता की किसी भी शर्त को पूरा नहीं करता है तो उसकी उम्मीदवारी रद्द किया जाएगा। छह उम्मीदवारों को प्रवेश प्रमाण पत्र में निर्दिष्ट स्थान पर ही परीक्षा में बैठने की अनुमति दी जाएगी। सात आयोजन स्थल के अंदर केवल उम्मीदवारों के प्रवेश की अनुमति होगी। सुबह नौ दशमलव तीन शून्य बजे से दस दशमलव तीन शून्य बजे के बीच नोट प्रवेश बंद होने के समय के बाद कार्यक्रम स्थल पर पहुँचने वाले उम्मीदवारों को परीक्षा स्थल में प्रवेश करने की अनुमति नहीं दी जाएगी। आठ, उम्मीदवारों को तलाशी की प्रक्रिया से गुजरना होगा। उम्मीदवारों को प्रवेश के बाद परीक्षा स्थल छोड़ने की अनुमति नहीं दी जाएगी। परीक्षा स्थल में नौ उम्मीदवारों को परीक्षा पदाधिकारियों द्वारा दिए गए निर्देशों का कड़ाई से पालन करना चाहिए। केंद्र पर्यवेक्षक पर्यवेक्षक आदि। दस, उम्मीदवारों को यह सुनिश्चित करना चाहिए कि वे अपने चलने में स्पष्ट बाएँ अंगूठे का निशान एलटीआई प्रमाणन विवरण प्रदान करते हैं। प्रवेश प्रमाण पत्र की आयोग की प्रति पर हस्तलेखन और हस्ताक्षर। ग्यारह, किसी भी अभ्यर्थी को बिना अनुमति के किसी भी कारण से परीक्षा समाप्त होने से पहले परीक्षा प्रयोगशाला छोड़ने की अनुमति नहीं है। परीक्षा पदाधिकारियों से एक बार जब कोई उम्मीदवार परीक्षा अधिकारियों की अनुमति के बिना प्रयोगशाला छोड़ देता है तो वह नहीं होगा। परीक्षा प्रयोगशाला में फिर से प्रवेश करने की अनुमति दी जाएगी और परीक्षा से वंचित कर दिया जाएगा। बारह, यदि कोई उम्मीदवार परीक्षा के आयोजन में बाधा डालता हुआ या परीक्षा स्थल पर गड़बड़ी पैदा करता हुआ पाया जाता है तो उसका उम्मीदवारी सरसरी तौर पर रद्द कर दी जाएगी। ऐसे उम्मीदवार को भविष्य में होने वाली परीक्षाओं से भी वंचित किया जा सकता है। उसके खिलाफ कमीशन और कानूनी आपराधिक कार्यवाही शुरू की जा सकती है। तेरह, यदि परीक्षा निर्धारित समय पर शुरू नहीं होती है या किसी तकनीकी खराबी के कारण या किसी अन्य कारण से बीच में बाधित होती है कारण उम्मीदवारों को परीक्षा अधिकारियों के निर्देशों का पालन करना चाहिए। समस्या के उपयुक्त होने तक उन्हें धैर्यपूर्वक प्रतीक्षा करनी पड़ सकती है।
तो देखा दोस्तों आपने यहाँ पे पहली जो पहला पेज था जनरल इंस्ट्रक्शंस का, वो हमने यहाँ पे हिंदी में पढ़ा। चलिए अब दूसरा पेज भी पढ़ लेते हैं, फिर मैं आपको Finally documentation का बता देता हूँ, ठीक है।
Back. Enter text. Showing English, India, Q W E function menu. Favorites. Clipboard history.
Video थोड़ा लंबा हो रहा है, माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन जानकारी भी ज़रूरी देना
Clipboard history. Addressed and resolved. General instructions for the addressed and resolved.
उचित लगता है मेरे को।
In case addressed and resolved. Go.
चलिए हम इसको हिंदी में कर लेते हैं एक बार फटाफट।
English, in addressed and resolved. Hindi. Copy translate speak translate.
संबोधित किया और हल किया। यदि समस्या बड़ी है और किसी भी कारण से हल नहीं किया जा सकता है तो उनकी परीक्षा को पुनर्निर्धारित किया जा सकता है, जिसके लिए उम्मीदवारों को विधिवत सूचित किया जाएगा। चौदह, उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे क्षेत्रीय कार्यालय आयोग को रिपोर्ट करें यदि वे के संचालन के दौरान कोई अनियमितता देखते हैं। इम्तिहान ऐसे उम्मीदवारों की पहचान गोपनीय रखी जाएगी। पंद्रह, किसी भी संदेह या किसी स्पष्टीकरण के मामले में उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे आयोग के क्षेत्रीय कार्यालयों से व्यक्तिगत रूप से संपर्क करें या प्रवेश प्रमाण पत्र के पृष्ठ एक के शीर्ष पर दर्शाए गए हेल्पलाइन नंबर ईमेल के माध्यम से। सोलह, उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे कम से कम एक दिन पहले परीक्षा स्थल पर जाएँ ताकि वे परीक्षा स्थल पर उस तिथि पर पहुँच सकें। समय पर परीक्षा का आयोग संयुक्त उच्चतर माध्यमिक स्तर दस प्लस दो टीयर परीक्षा 2021 के उम्मीदवारों को शुभकामनाएँ देता है।
2.
परीक्षा के लिए शुभकामनाएँ।
तो देखा दोस्तों आपने, हमने हमने जिसका सेकंड पेज है वो भी पढ़ लिया, ठीक है। तो ये तो बात रही बेसिक इंस्ट्रक्शंस की। तो आपको यहाँ पे हर एक पॉइंट को, हर एक लाइन को, हर एक पैराग्राफ को फॉलो करते हुए चलना है। कोई भी ऐसी मिस्टेक नहीं करनी है जो इसमें लिखी है, वरना कमीशन कड़ी कार्रवाई कर सकता है, कड़ा फैसला ले सकता है, इससे दिक्कत स्टूडेंट को ही होनी है, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का ध्यान रखना है। अब हम बात कर लेते हैं डॉक्यूमेंटेशन की, और फिर उसके बाद बात कर लेते हैं राइटर गाइडलाइन की, ठीक है। तो जो आपका डॉक्यूमेंटेशन है दोस्तों, उसमें आपको क्या-क्या रखना है। सबसे पहले तो आपको रखना है आपका admit card, ठीक है। Admit card जो आप प्रिंट कराएँगे, सबसे पहले फ्रंट में आपको उसमें उसके ऊपर रखना है, ठीक है। सबसे ऊपर आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे रखना है कोविड डिक्लेरेशन फॉर्म, आप उसको प्रिंट करा लीजिएगा, एडमिट कार्ड के साथ भी अटैच है वो, दो पेज का एडमिट कार्ड है, दूसरा कोविड का सर्टिफिकेट ही है वो, ठीक है। उसको निकाल के उसको फिल करके थंब लगा के एडमिट कार्ड के नीचे आपको वो अटैच कर देना है, ठीक है। अब थर्ड पे आपको क्या करना है, थर्ड पे आपको करना है आपका आधार कार्ड, या तो आपका ई आधार कार्ड हो या फिर आपका नॉर्मली जो आता है वो आधार कार्ड हो। ये तीन चीज़ें हो गई। उसके बाद चौथे में आपको करना है आपका डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट। जी हाँ दोस्तों, डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट आपको चौथे पे मेंशन करना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको करनी है फ़ोटो, यानी दो या तीन फ़ोटो आपको कैरी कर लेनी है यहाँ पे, ताकि आपको दिक्कत ना आए, ठीक है। बस यही चीज़ें आपको लेके जानी है, इसके अलावा कोई और चीज़ आपको नहीं लेके जानी है। यदि आपके आधार कार्ड में कोई डेट ऑफ बर्थ मिस्टेक है या आपको लगता है भाई ईयर है, सन नहीं है उसमें, या मंथ नहीं है, डे नहीं है, तो आपको टेंथ का मार्कशीट भी वहाँ पे कैरी करना चाहिए ताकि आप सेफ रहें और कोई आपको दिक्कत ना आए। यदि आधार कार्ड में नेम गलत है और फॉर्म में एडमिट कार्ड में नेम कुछ और है, एडमिट कार्ड में कुछ और है, तो वो मिसमैच हो रहा है, तो एडमिट कार्ड से रिलेटेड जो कोई और डॉक्यूमेंट हो जिसमें आपका एडमिट कार्ड में जो नेम है वही किसी और डॉक्यूमेंट में मैच होना चाहिए, तो आपको वो लेके जाना पड़ेगा। अगर बाकी सब सही है तो ये चार चीज़ें आपको कैरी करनी है, admit card, covid declaration form और आधार कार्ड और डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट और फोटोज़। ये सब चीज़ें आपको कैरी करनी है और कैरी करके साथ लेके जानी है, ठीक है। और अगर आपके एडमिट कार्ड में लिखा हुआ है ऑन स्क्राइब, यानी आपका राइटर है जो वो ऑन स्क्राइब, आप अपना खुद का राइटर ला रहे हैं, तो याद रखिएगा स्क्राइब की क्वालिफिकेशन आपकी क्वालिफिकेशन के वन स्टेप बिलो होनी चाहिए, वो आपको वहाँ पे स्क्राइब फॉर्म में मेंशन करनी होगी। और सेकंड थिंग, आप अपना राइटर खुद का भी लेके जा सकते हैं अगर आपका ओन स्क्राइब है। टीयर वन में अगर आप राइटर ले गए थे तो अपना टीयर टू में भी आप लेके जा सकते हैं। राइटर गाइडलाइन इसमें वही ट्वेंटी एटीन वाली है जो कि टीयर वन में भी लगी थी, one step below candidate qualification, ठीक है। तो यही सब था दोस्तों। और अगर और भी कोई डाउट रह जाता है आपका तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई कर दूंगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, फिर से बोल रहा हूँ कि चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, पास में दिए गए नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट करें, इस वीडियो को लाइक करें, सभी के साथ शेयर करें और कमेंट में अपनी प्रतिक्रिया दिखाएँ, ठीक है। चलिए मैं मिलता हूँ किसी नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।